Demultiplexer, अभी हमने पढ़ा multiplexer क्या होता है, तो अब हम पढ़ेंगे demultiplexer क्या होता है। तो demultiplexer just opposite of multiplexer है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, demultiplexer में सिर्फ एक इनपुट लाइन होती है और 2 की पावर n output line होती है। हमारे multiplexer में क्या था, 2 की पावर n input line थी और सिर्फ एक ही हमारी आउटपुट थी। बट यहाँ क्या है, हमारा सिर्फ एक इनपुट लाइन है और 2 की पावर n output line है। इसको हम डाटा डिस्ट्रीब्यूटर भी कहते हैं। Multiplexer को हम डाटा सेलेक्टर कहते थे और demultiplexer को हम डाटा डिस्ट्रीब्यूटर भी कहते हैं, क्योंकि ये क्या करता है कि हमारी सिर्फ एक इनपुट लाइन को डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, यानी बहुत सारे आउटपुट लाइंस पर, ठीक है। यानी हमें बहुत सारे आउटपुट्स मिल जाते हैं एक इनपुट लाइन के थ्रू, इसीलिए इसको डाटा डिस्ट्रीब्यूटर कहते हैं। ये डाटा को अलग अलग जगहों पर डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। ये भी एन सेलेक्टेड लाइंस के लिए ही काम करता है, मतलब एन सेलेक्टेड के साथ काम करता है। मतलब 2 की पावर n अगर आउटपुट लाइंस है तो 2 की पावर n कितना हो सकता है, 2 की पावर 2, 2 की पावर 3, 2 की पावर 4। तो जो एन होगा वो हमारा सेलेक्टेड लाइंस इसमें होगा, जैसे कि multiplexer में था सेम एज। तो मैं आपको अब 4:1 demux design करना बताऊंगी, कैसे डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम पहले ब्लॉक डायग्राम बना लेते हैं कि वो कैसा होने वाला है हमारा ब्लॉक डायग्राम। उसके बाद हम Truth Table और उसका लॉजिक डायग्राम डिज़ाइन करेंगे। तो हमें पता है कि इनपुट तो हमारी एक ही होने वाली है, तो डाटा इनपुट हम इसको डी एक नाम दे देते हैं, यानी एक ही इनपुट है, हम इसको नाम दे देते हैं। उसके बाद हमारे आउटपुट कितने होने वाली हैं, क्योंकि हमने 4:1 लिया है, इसका मतलब क्या है, 2 की पावर 2 है, यहाँ पे 2 की पावर 2 ही तो 4 होता है, और यहाँ पे एन की वैल्यू हमारी क्या है, 2 है। ओके, तो यहाँ हम इनको नाम दे देते हैं आउटपुट्स को y2, y0, y1, y2 और y3। और हमारी सेलेक्टेड लाइंस कितनी होने वाली है, n। तो कितनी सेलेक्टेड लाइंस है यहाँ पे, 2। तो हमने 2 सेलेक्टेड लाइंस ले ली हैं, S1 और S0। ये सेम एज multiplexer की तरह, मतलब अपोजिट एज multiplexer की तरह फंक्शन करने वाला है। तो इसमें क्या होगा, जब हम दोनों को 0 रखेंगे, यानी S0 और S1 को 0 रखेंगे, तो हमारा जो इनपुट है वो हमारा Y0 को कनेक्ट करेगा। ओके, यानी हमें क्या होगा, बाकी सब पे 0 मिलेगा, सिर्फ Y0 पे 1 मिलेगा, यानी Y0 पे हमें डाटा मिलेगा। ये जो डाटा है हमें Y0 पे मिल जाएगा। और जब हम क्या करेंगे, S1 को 0 रखेंगे और S0 को 1 रखेंगे, तो हमारा D जो है वो Y1 से कनेक्ट हो जाएगा और हमें आउटपुट में डाटा D, यानी आउटपुट में हमें यही डाटा मिलेगा, सिर्फ Y1 D होगा, बाकी सारे 0 हो जाएंगे। इसी तरह हम आगे करेंगे, मैं आपको Truth Table बना के समझा देती हूँ। ओके, तो ये है हमारी 4:1 demultiplexer की Truth Table. इसमें क्या है, जब हमने दोनों इनपुट्स को 0 रखा है, यानी दोनों सेलेक्टेड इनपुट्स को S1 और S0 को 0 रखा है, तो हमें आउटपुट सिर्फ Y0 पर आउटपुट मिलेगा। जैसे मैंने अभी बताया कि सिर्फ Y0 पर D मिलेगा, बाकी सारे हमारे 0 रहेंगे। और सेम अगले केस में क्या होगा, जब हमारा S1 0 होगा और S1 1 होगा, यानी S0 1 होगा, तो हमें सिर्फ Y1 पर D मिलेगा, बाकी सारे हमारे 0 रहेंगे। ओके, अगले केस में यानी S1 1 होगा और S0 0 होगा, तो हमारा सिर्फ Y2 D रहेगा, बाकी सारे हमारे 0 रहेंगे। ठीक है, और जब हमारे दोनों ही हाई होंगे तो हमें सिर्फ Y3 D मिलेगा, बाकी सारे हमारे 0 होंगे।
ओके, तो अब हम इक्वेशंस लिख लेते हैं कि कैसे कैसे इनकी इक्वेशंस बनेगी। सबसे पहले हम why not की इक्वेशन लिखते हैं। तो why not में क्या होने वाला है, मल्टीप्लाई में लिखेंगे हम, यानी d, एक हमारा डाटा है d, और ये दोनों क्या है हमारे S1 बार और S0 बार, क्योंकि दोनों ही ज़ीरो हैं तो हम इसे बार के साथ लिखेंगे, ठीक है। तो d ये हो गई हमारी why not की इक्वेशन। आगे है y1 की इक्वेशन, ये क्या होगी, d S1 बार और S0, S1 बार और S0। Y3 की इक्वेशन किस तरह होगी, S1 और S0 बार, यानी D S1 और S0 बार। और लास्ट Y4 की इक्वेशन होगी D into S1 into S0। Okay, तो चलो अब सिंपली इसे डिज़ाइन कर लेते हैं कि डिज़ाइन कैसे करेंगे। तो हमारी इसमें क्या है, हमें दो लाइंस हमें दिख रही हैं, तीनों लाइंस हमें दिख रही हैं, ये तीसरी हमारी सिंपल D है और S1 है और S0 है। तो हम यहाँ बना लेते हैं, एक लाइन तो हमारी डाटा की होगी D data, ठीक है, दूसरी होगी हमारी S1, तीसरी है हमारी S0। अब हमें इसका S1 बार चाहिए और S0 बार चाहिए। बार लगाने के लिए हम सेम क्या करेंगे, एक not gate को लगा लेंगे। Not gate हमारा क्या करता है, हमें बार देता है, ठीक है। अब हम S0 के लिए भी एक लगा लेंगे सेम not gate. अब इसने क्या करा, हमें S0 बार दे दिया, यानी अब हमारे पास सारी टर्म्स हैं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, ये तीनों क्या है, मल्टीपल में है, तो मल्टीपल में है तो हम कौन सा गेट लगाएंगे इसमें, AND Gate, ठीक है। तो पहला है हमारा D, तो पहली लाइन हम D से निकालेंगे, ठीक है। दूसरा है हमारा S1 बार, यानी S1 बार यानी हमारी ये वाली लाइन। तीसरा है हमारा S0 बार यानी ये वाली लाइन, और हम इन तीनों को कहाँ देंगे, AND Gate में। ओके, तो ये हो गई हमारी पहली इक्वेशन। ये किसके लिए हो गई हमारी, why not के लिए। आगे चलते हैं, आगे है हमारी Y1। Y1 में क्या है, D S1 बार और S0। तो D तो हमारा सिंपल सेम ही है, S1 बार यानी S1 बार ये है, और S0 की लाइन हमारी ये है, तो हम यहाँ से निकालेंगे। ओके, सो ये हो गया हमारा Y1 output, ठीक है। अब हमारा आता है Y3। तो Y3 में क्या है हमारा, D है, S1, S1 की लाइन हमारी ये है, और S0 बार ये है। अगेन AND Gate, ये है हमारा आउटपुट Y2, sorry यहाँ Y2 था और यहाँ Y3 था। ओके, तो अब हमारा आगे आता है Y3। Y3 के लिए हम क्या करेंगे, D S1 और S0, S0 वाली लाइन हमारी ये है और इसे हम देंगे AND Gate में। सो लास्ट में हमें क्या मिलेगा, Y3। तो ये हो गए हमारे चार आउटपुट्स। तो इस तरह से हम डिज़ाइन कर सकते हैं अपना 4:1 demux। Okay.